हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? एक बार फिर से आपका स्वागत है Crazy Crypto MINTOO में। आज हम बात करेंगे floki Inu, यानी इसको जो दूसरा नाम बोलते हैं Real Floki Inu या Floki Inu, एक ही बात है। आज हम उसकी बात करेंगे। उससे पहले एक ज़रूरी सूचना आपके लिए कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें, और हाँ, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। क्यों? क्योंकि आपके लिए वो बहुत ज़रूरी है। जो भी नया वीडियो आएगा, जो भी नई इन्फॉर्मेशन आएगी, वो सबसे पहले आपके पास पहुंचनी चाहिए। तो इसलिए सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। चलिए अब चलते हैं हम अपने floki Inu पर। आजकल इसकी बहुत चर्चा है और बहुत ही ये अभी फेमस भी हो रहा है। उसकी वजह है कुछ जो र्यूमर निकल के आ रहे हैं कि ये बाइनेंस पे इसकी लिस्टिंग होने वाली है। अब बाइनेंस की लिस्टिंग कब होगी ये तो कंफर्म नहीं है, लेकिन होने वाली है, ऐसे र्यूमर बहुत निकल रहे हैं। उसकी वजह भी है। उसकी जो मेन वजह है वो है कि इन्होंने बाइनेंस वालों ने अपने उस पर उन्होंने गाइड जो है आ, क्या कहेंगे प्रोवाइड करवाई है कि आप इसको floki को कैसे खरीद सकते हैं। यानी कि बाइनेंस गाइड जो है गाइड करवा रहा है कि आप इस तरीके से floki को खरीद सकते हैं, जबकि अभी बाइनेंस पे ये अवेलेबल नहीं है। तो इसका मतलब बाइनेंस इतना इंटरेस्ट ले रहा है floki में, तो मुझे लगता है कि शायद रिसेंटली हफ्ते दस दिन में लिस्टिंग भी हो जानी चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता तो बाइनेंस ये गाइड क्यों करता कि आप floki को इस तरीके से खरीदिए। तो ये एक बहुत ही बड़ा अपडेट है Floki Inu के लिए। और जब से ये र्यूमर निकल के आया और जब से बाकायदा इनकी उस पर साइट पर ये हुआ है, बाइनेंस की साइट पर, कि आप floki को इस तरीके से खरीद सकते हैं, वो गाइड को उन्होंने जब से डिस्क्लोज किया है तब से इसके प्राइस में सर्ज देखने को मिला है, तब से इसका प्राइस थोड़ा सा अप होना शुरू हो गया है। तो ये बहुत बड़ा अपडेट है बाइनेंस पे लिस्टिंग के रिगार्डिंग। तो मे बी लिस्टिंग हो सकती है, पॉसिबल है, क्योंकि इस तरीके से जब र्यूमर आते हैं और जब बाइनेंस खुद इसको गाइड कर रहा है कि आप floki को इस तरीके से खरीदिए, तो मे बी पॉसिबल है कि लिस्टिंग जल्दी होगी। दूसरा, अभी इन्होंने अपने जो बीएससी और इथेरियम जो कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस हैं उनको भी अपडेट किया है। तो डे बाय डे ये कुछ ना कुछ अपग्रेड कर रहे हैं। अपग्रेड करने के साथ साथ ये अपने आप को थोड़ा सा प्राइस में भी सर्ज में देख रहे हैं, प्राइस भी सर्ज हो रहा है इसके साथ साथ। दूसरा, आजकल देखिए floki का जो है आ, क्या कहेंगे एड, इनके एड भी चल रहे हैं। आप टीवी पर देखिए तो floki का बाकायदा आजकल एड आता है। तो एड आ रहा है, इसका मतलब कॉइन जो है कहीं ना कहीं बहुत अच्छा प्रोग्रेस कर रहा है, कहीं ना कहीं कम्युनिटी में ये स्प्रेड हो रहा है। तो मेरे हिसाब से कॉइन अभी बहुत अच्छा चल रहा है। और दूसरा, ये एनएफटी, गेमिंग और मेटावर्स, इन सब में इनकी प्रेजेंस होने वाली है। ये हर एक चीज़ में धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप आ रहा है। दूसरा, इनकी एक floki यूनिवर्सिटी भी जो है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जिसे कहेंगे, वो भी मार्केट में बहुत जल्दी आने वाली है। यानी एजुकेशन के फील्ड में भी ये उतरने वाले हैं। और एजुकेशन तो देखिए आज की डेट में बहुत ही मस्ट है, विदाउट एजुकेशन तो कुछ नहीं हो सकता। तो देखा जाए तो बहुत अच्छा इनका ये कॉन्सेप्ट है कि ये एजुकेशन के फील्ड में भी उतरने वाले हैं। आज की डेट में अगर देखा जाए तो होल्डर्स की संख्या भी इनकी चार लाख के आसपास है। फोर लाख इनके होल्डर्स की संख्या बहुत होती है। दूसरा, इनकी अपने टॉप मेटावर्स crypto currency में आता है ये, यानी crypto currency में अगर कोई मेटावर्स से स्टार्टिंग होती है तो वो है Floki Inu. तो टॉप मेटावर्स crypto currency में इसका नाम है। और अगर देखा जाए तो इसकी जो सप्लाई है वो है टेन ट्रिलियन। तो टेन ट्रिलियन ज़्यादा नहीं होती। आजकल जो आ रहे हैं उनकी तो क्वाड्रिलियन और क्वाड्रिलियन में भी सिक्स ट्रिलियन में भी सप्लाई आ रही है। तो इनकी सप्लाई भी जो है टेन ट्रिलियन के आसपास है। और सर्कुलेटिंग सप्लाई अभी इन्होंने डिस्क्लोज नहीं की है, लेकिन फिर भी एक मोटा मोटा अंदाजा के साथ एक ट्रिलियन के आसपास जो है सर्कुलेटिंग सप्लाई मार्केट में आ चुकी है। इनका जो अभी करंट प्राइस चल रहा है, देखिए मार्केट अभी डाउन है। आप देखिए बीटीसी जो है फोर्टी थाउजेंड के आसपास आ गया है। कहाँ तो फोर्टी एट थाउजेंड को टच करने के बाद बीटीसी फोर्टी थाउजेंड पे आ गया है। उससे भी नीचे जाने की शायद संभावना है, कह नहीं सकते, अभी मार्केट है, यहाँ से बूम भी कर सकता है, यहाँ से थोड़ा बहुत नीचे भी आ सकता है, मार्केट है, ऊपर नीचे होता है। तो अभी जो इस हिसाब से देखा जाए तो floki का अभी जो करंट प्राइस चल रहा है तो zero point four time zero three triple zero चल रहा है, यानी थ्री की सीरीज अभी चल रही है। ये ये डॉलर में प्राइस इसका है। तो देखा जाए तो प्रोग्रेस बहुत अच्छी चल रही है। रैंक भी इसकी जो है टू एट सेवन जीरो है, जो कॉइन को एक रैंक दी जाती है, एक नंबर दिया जाता है उनकी परफॉर्मेंस के हिसाब से, तो वो जो है टू एट सेवन जीरो है। और हाँ, एक्सचेंज लिस्टिंग भी अभी मेजर सारी बची हुई है। अभी जो मैं टायर वन वाले जो एक्सचेंज हैं उन पे अभी इनकी लिस्टिंग नहीं है, जैसे बेबी डॉगी की नहीं है, वैसे ही अभी इसकी भी जो है अभी टायर वन जो है एक्सचेंज है उनमें लिस्टिंग नहीं है। अप्रॉक्स जो है ट्वेंटी एट थर्टी के आसपास एक्सचेंज में लिस्टिंग हो चुकी है। वो अभी सब छोटे एक्सचेंज हैं, बहुत ही कम उसमें जो है बड़े एक्सचेंज है। बड़े एक्सचेंज तो एक आधी है, वरना ज़्यादातर छोटे एक्सचेंज है जिनमें इनकी लिस्टिंग है। ऐसे ही बेबी डॉगी का भी है, वो भी ऐसे ही अट्ठाईस के आसपास, ट्वेंटी एट के आसपास एक्सचेंज लिस्टिंग है। वैसे ही जो है अपना Floki Inu की भी जो एक्सचेंज लिस्टिंग है वो ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट है।
तो देखिए, मेटावर्स की दुनिया में floki का नाम सबसे ऊपर लिया जाता है। वो इसलिए कि सबसे पहले यही कॉइन आया था जो मेटावर्स की दुनिया में एंट्री करवा रहा था। तो धीरे धीरे ये भी जो है, जैसे सारे कॉइन प्रोग्रेस कर रहे हैं वैसे ये भी कर रहा है, जबकि floki को अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है आए हुए मार्केट में। तो मेरे हिसाब से कॉइन बहुत अच्छा है। और देखिए अभी थोड़ा मार्केट डाउन है, मार्केट लो चल रही है, सारे कॉइन्स अभी गिरे हुए हैं। तो floki भी देखिए उससे अलग नहीं है, floki भी उसी मार्केट में है, तो floki का रेट भी थोड़ा सा भी गिरा हुआ है। आप चाहें तो अपने हिसाब से थोड़ा सा सर्च करने के बाद आप अपने हिसाब से, मैं ये फोर्स नहीं कहूँगा कि आप इतना इन्वेस्ट कीजिए या उतना कीजिए, आपकी पॉकेट जितना अलाउ करती है आप उतना इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन पैसा आपका है, जिम्मेदारी भी आपकी है, नफ़ा नुकसान भी आपका है। तो प्लीज़ इस चीज़ को गौर करें और अगर आप चाहें तो इन्वेस्ट करना तो कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, नमस्कार, फिर मिलते हैं।